Hello friends, welcome to the channel natural yoga physio pharmacy. So friends, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं HerpesZoster के बारे में, जिसे शिंगल्स कहते हैं। इसे आम भाषा में अधेड़ी भी कहा जाता है। इस वीडियो में हम जानेंगे इसके causes, symptoms, diagnosis, treatment के साथ साथ कुछ प्रिवेंशंस के बारे में भी। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। HerpesZoster शिंगल्स या फिर अधेड़ी एक वायरल इन्फेक्शन है जो कि वेरिसेला जोस्टर virus के कारण डेवलप होता है। वेरिसेला जोस्टर virus के कारण ही चिकन पॉक्स का कंडीशन डेवलप होता है। लेकिन जब चिकन पॉक्स का इन्फेक्शन ठीक हो जाता है तो कुछ virus नर्वस सिस्टम में इनएक्टिव फॉर्म में स्टोर हो जाते हैं। फिर जब ओल्ड एज में या फिर किसी दूसरे कंडीशंस के कारण शरीर का इम्यूनिटी कमज़ोर होता है तो उस कंडीशन में यह virus अटैक करते हैं और फिर HerpesZoster या फिर अधेड़ी जैसे कंडीशंस को डेवलप करते हैं। इस कंडीशन के डेवलप होने पे त्वचा के ऊपर लाल चकत्ते बन जाते हैं, जिसमें फिर खुजली और दर्द के साथ साथ जलन जैसे लक्षण देखे जा सकते हैं। यह कंडीशन अक्सर शरीर के एक साइड में छाती, कमर और पीठ के एरिए में देखा जाता है। इस कंडीशन के शुरुआती दिनों में त्वचा के ऊपर लाल चकत्ते देखे जाते हैं, फिर वह चकत्ते धीरे धीरे डेवलप करते हैं और उसमें फिर फ्लूइड भर जाता है, जिसके बाद एक ब्लिस्टर्स का फॉर्मेशन होता है, जिसके बाद फिर कई तरह के लक्षण जैसे कि बुखार, सिर दर्द और कमजोरी के साथ साथ थकान देखे जाते हैं। कॉजेज की अगर हम बात करें तो यह कंडीशन वेरिसेला जोस्टर virus के कारण डेवलप होता है। यह virus चिकन पॉक्स के इन्फेक्शन के बाद शरीर में इनएक्टिव फॉर्म में मौजूद रहते हैं। फिर जब इम्यूनिटी कमज़ोर होती है तो उस समय यह अटैक करते हैं और फिर इस तरह के इन्फेक्शन कॉज करते हैं। रिस्क फैक्टर की अगर हम बात करें तो इम्यून सिस्टम के कमज़ोर होने, इमोशनल स्ट्रेस, ओल्ड एज के साथ साथ कैंसर जैसे कंडीशंस में यह कंडीशन डेवलप हो सकता है। सिम्टम्स की अगर हम बात करें तो इस कंडीशन के डेवलप होने से त्वचा के ऊपर खुजली, दर्द और जलन प्राइमरी सिम्टम्स के रूप में देखे जा सकते हैं, जिसके बाद फिर त्वचा के चकत्ते धीरे धीरे डेवलप करके फ्लूइड भरा हुआ ब्लिस्टर्स का फॉर्मेशन करते हैं। साथ ही इस कंडीशन में बुखार, ठंड लगना, सिर दर्द के साथ साथ थकान और मांसपेशियों की कमजोरी सेकेंडरी सिम्टम्स के रूप में देखे जाते हैं। diagnosis की अगर हम बात करें तो इस कंडीशन में कुछ फिजिकल एग्जामिनेशंस के द्वारा रैशेज और ब्लिस्टर्स को देख करके इस कंडीशन का पता लगाया जाता है। इसके साथ ही कुछ कंडीशंस में ब्लिस्टर्स से कुछ फ्लूइड को लेकर के laboratory examinations भी किए जाते हैं, जिससे इस कंडीशन का कंफर्म पता चल पाता है।
treatment की अगर हम बात करें तो इस कंडीशन के उपचार के लिए सबसे पहले कई तरह के एंटीवायरल मेडिसिन्स को प्रयोग में लाया जाता है। इस कंडीशन में कुछ एंटीवायरल मेडिसिन्स जैसे कि एसाइक्लोवायर वाला साइक्लोवायर के साथ साथ फेमीसाइक्लोवायर को प्रयोग में लाया जाता है। इसके साथ ही कुछ anti-inflammatory मेडिसिन्स जैसे कि आइबुप्रोफेन और कुछ दूसरे एनाल्जेसिक मेडिसिन्स को भी प्रयोग में लाया जाता है। साथ ही कुछ एंटीहिस्टामाइन मेडिसिन्स जैसे कि डाइफेनहाइड्रामाइन और कुछ topical creams जैसे कि कैप्साइसिन को प्रयोग में लाया जाता है। होम रेमेडीज़ की अगर हम बात करें तो इस कंडीशन में कूल बाथ लेने से बड़ा ही राहत मिलता है। साथ ही कोल्ड कंप्रेशन से त्वचा की खुजली और जलन भी कम हो जाती है। इस कंडीशन में ब्लिस्टर्स के ऊपर कैलामाइन लोशन को अप्लाई करने से बहुत ही ज़्यादा राहत मिलता है। साथ ही इस कंडीशन में vitamin A, vitamin B twelve, vitamin C और विटामिन ई कंटेनिंग फूड को लेने से बड़ा ही राहत मिलता है। साथ ही इस कंडीशन में इम्यून सिस्टम को बनाए रखने के लिए कुछ सप्लीमेंट्स भी बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। प्रिवेंशंस की अगर हम बात करें तो चिकन पॉक्स के वैक्सीन के डोज को लेकर के इस तरह के कंडीशंस को प्रिवेंट किया जा सकता है। साथ ही हाइजीन रिलेटेड कुछ चीज़ों को ध्यान में रख करके साथ ही हाइजीन को मेंटेन करके इस कंडीशन को प्रिवेंट किया जा सकता है। इस कंडीशन के डेवलप होने से किसी भी तरह के वस्तु को एक दूसरे के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही दोस्तों के साथ शेयर करें।